Hey all dear student, most welcome all of you in BiologyTOPTECH channel. तो ऑल डियर स्टूडेंट, टुडे हम लोग डिस्कस करेंगे UP POLYTECHNIC POLYTECHNIC DPHARMA UP POLYTECHNIC DPHARMA ENTRANCE EXAM 2024 से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट chemistry questions के बारे में। हम लोग जो है इसके पार्ट फर्स्ट को डिस्कस कर लिए थे, आज पार्ट सेकंड को जो है डिस्कस करेंगे। तो जो है यहाँ पे 82 क्वेश्चन पुटअप किया गया है। निम्न यौगिकों में कौन सा ज्यामितीय समावयता प्रदर्शित करता है? निम्न में से ऐसा कौन सा कंपाउंड है जो कि जियोमेट्रिकल, जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म जो है यहाँ पे प्रदर्शित करता है। तो फर्स्ट ऑप्शन है प्रोपीन, सेकेंड है टू ब्यूटीन, थर्ड है प्रोपाइन एंड लास्ट है टू ब्यूटाइन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट, वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला। जो टू ब्यूटीन होता है वही जो है ज्योमेट्रिकल समावयता जो है प्रदर्शित करता है। अगला क्वेश्चन है C H two double bond C H single bond C H double bond C H two में कितने सिग्मा बॉन्ड हैं, कितने सिग्मा बंध है, यही बत-, यहाँ पे पूछा ही बताना है। फर्स्ट है थ्री, सेकेंड है सिक्स, थर्ड है नाइन एंड फोर्थ है ट्वेल्व। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, C H two double bond C H single bond C H double bond C H two में टोटल जो है नाइन सिग्मा बॉन्ड है। अगला क्वेश्चन है, जब एसिटिलीन को किसी लोहे की गर्म नली से चार सौ अंश सेंटीग्रेड पर गुजारते हैं तो यह देती है। फर्स्ट ऑप्शन है बेंजीन, सेकंड है टालुइन, थर्ड है आर्थोजाइलिन एंड फोर्थ है मेसिटिलीन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला। जब एसिटिलीन को जो लोहे की गर्म नली से चार सौ सेंटीग्रेड पर गुजारते हैं तो बेंजीन प्राप्त होता है। हम आप लोग को बता देते हैं कैसे। तो यहाँ पे हम लोग जो है एसिटिलीन का फार्मूला लिख लेते हैं थ्री सी एच टू। यहाँ पे जो है एसिटिलीन का थ्री मॉलिक्यूल लेंगे, देन इसे जो है एफ ई लोहे की नली जो होगी उसकी प्रेजेंस में चार सौ अंश सेंटीग्रेड पर हम लोग हीट कर दे रहे हैं, देन जो है बेंजीन प्राप्त होता है। यहाँ पे भी बॉन्ड रहेगा, यहाँ पे भी बॉन्ड रहेगा, यहाँ पे भी बॉन्ड रहेगा। तो बेंजीन यहाँ पे जो प्राप्त होता है, तो अगर आप लोग जब यहाँ पे, अ, जो हम three C C two H two लिखे थे, इसको आप लोग जो है ब्रेक करके लिखिएगा, ऐसे तीन सी टू एच टू लिख लीजिएगा, तो बेंजीन का फार्मूला क्या होता है? सी सिक्स एच सिक्स तो यहाँ पे छः कार्बन है और छः हाइड्रोजन है तो टोटल बेंजीन प्राप्त हो जा रहा है सी सिक्स एच सिक्स। अगला क्वेश्चन है, निम्न हाइड्रोकार्बनों में से कौन सा अम्लीय हाइड्रोजन रखता है? फर्स्ट है वन ब्यूटीन, सेकेंड है वन ब्यूटाइन और थर्ड है टू ब्यूटीन, लास्ट है टू ब्यूटाइन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सेकेंड वाला, जो वन ब्यूटाइन है, इसी में जो है अम्लीय हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट जो है सबसे अधिक है? फर्स्ट है डाई एथिल ईथर, सेकेंड है एन ब्यूटेरेल्डिहाइड एंड थर्ड है N butyl alcohol, last option है एन प्रोपिल क्लोराइड। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है सी वाला, जो एन ब्यूटिल अल्कोहल इसी में जो है इसी का जो है बॉइलिंग पॉइंट जो क्वथनांक होता है वह सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन है, रेक्टिफाइड स्पिरिट कहते हैं निम्न को। जो रेक्टिफाइड स्पिरिट जो है किसे कहते हैं पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है हंड्रेड परसेंट एथेनॉल, सेकेंड है नाइन्टी परसेंट एथेनॉल, थर्ड है hundred percent methanol and last option ninety five percent ethanol. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, जो 95 परसेंट एथेनॉल होता है इसी को रेक्टिफाइड स्पिरिट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अभिकर्मक एल्डिहाइड एवं कीटोन दोनों से तुरंत प्रतिक्रिया दे करेगा? ऐसा कौन सा रिजेंट है जो कि एल्डिहाइड एवं कीटोन दोनों से जो तुरंत रिएक्शन करता है? फर्स्ट है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक, सेकेंड है फेलिंग अभिकर्मक, थर्ड है टालिन अभिकर्मक एंड लास्ट है सिप अभिकर्मक। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक जो है सी डबल बॉन्ड ओ होता है, यहाँ पे आर रहता है, यहाँ पे आर रहता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आयोडोफॉर्म परीक्षण देगा? फर्स्ट है बेंजोइक अम्ल, सेकेंड है एथेनॉल एंड थर्ड है benzyl chloride and D option है मेथेनॉल। तो यहाँ पे पूछा कौन आयोडोफॉर्म जो आयोडोफॉर्म टेस्ट है परीक्षण वह कौन देगा? तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला जो है बी वाला, जो एथेनॉल होता है वही जो है आयोडोफॉर्म परीक्षण देगा। अगला क्वेश्चन है, NaOH की उपस्थिति में एसीटोन हाइड्रोजन के साथ अपचयित हो जाता है तथा प्रोपेन बनाता है, इस अपक्रिया को कहते हैं। फर्स्ट है क्लीमेंसन अपचयन, सेकेंड उल्फ किस्नर अपचयन, थर्ड रोजेनमुंड अपचयन एंड लास्ट है रीफॉर्मेटेस्की अपक्रिया। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, उल्फ किस्नर अपचयन। इसे जो है उल्फ किस्नर अपचयन कहा जाता है। तो कैसे यहाँ पे जो है रिड्यूस हो रहा है हम आपको करके दिखा दे रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि एसीटोन जो है ना C H three C double bond O हो जाएगा और single bond C H three. यहाँ जो है एसीटोन का फार्मूला है। एसीटोन का सिंपल फार्मूला अगर आपको तो C H three C O C H three इतना आपको याद करना है, बॉन्ड नहीं याद करनी है। प्लस क्या यहाँ पे ले लेंगे N H two, N H two ले लेते हैं इंटू एन एच टू।
यह जो है फेनिल हाइड्रोजन का फार्मूला है। देन इसको जो हम यहाँ पे हीट करते हैं किसके प्रेजेंस में, N A O H, sodium hydroxide की प्रेजेंस में हीट करें तो क्या प्राप्त हो रहा है, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे जो है बन जाएगा C H three C H two C H three, C H three C H two C H three बन जाएगा। देन उसके बाद जो है आगे nitrogen plus H two O जो है निकल जाएंगे, nitrogen plus H two O जो है बनता है। अगला क्वेश्चन है, अम्ल जल अपघटन एसिड हाइड्रोलाइसिस के उपरांत निम्न में से कौन सा एसिटिक अम्ल देगा? फर्स्ट है ethyl acetate, second acetone, third methyl propionate and last है लैक्टिक अम्ल। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, एथिल एसीटेट जो है वही अम्ल जल अपघटन के उपरांत एसिटिक अम्ल जो है देता है। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रस अम्ल से मेथिल एमीन अपक्रिया करके निम्न देगा। नाइट्रस अम्ल जो है वह मेथिल एमीन से रिएक्शन करके कौन सा प्रोडक्ट बनाता है? फर्स्ट है C H three C H three, second is a C H three N O two, third is a C H three O H and last is a C H three C H two O H. तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, जो मिथिल अल्कोहल है वही जो है प्राप्त होगा। हम आपको दिखा देते हैं कैसे। तो यहाँ पे जो हम लिख लेते हैं नाइट्रस अम्ल का फार्मूला लिखने से पहले जो है मेथिल एमीन को लिख लेते हैं। देन उसके बाद यहाँ पे H N O two, nitrous अम्ल का ये फार्मूला है एच एन ओ टू, इसको जो हम रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पे जो है C H three O H methyl alcohol C H three यहाँ से ले लेते हैं और यहाँ एच, यहाँ पे एच टू है ही और यहाँ पे एन है, तो यहाँ से हम एक ओ ले लेते हैं, एक ऑक्सीजन लेंगे और यहाँ से एक, यहाँ से एक एच ले लेते हैं, तो C H three O H हो गया। देन उसके बाद जो है हमारा जो बचा रहेगा यहाँ पे N two plus H two O, वह जो है एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएंगे। तो एन टू बचा यहाँ पे, एन है एक यहाँ पे, एक यहाँ पे है, दोनों एन मिलके एन टू हो गए। और यहाँ पे एक एच था, एक एच यहाँ से ले लिए, यहाँ पे दो ऑक्सीजन, यहाँ पे दो ऑक्सीजन है ही, तो यहाँ पे जो दो ऑक्सीजन ले लेंगे तो हो जाएगा। नहीं, यहाँ पे देखिए ऐसे आपको हम बता देते हैं, C H three O H plus यहाँ पे सी, रुकिएगा थोड़ा सा, C H three N H two plus H N O two, H N O two जब इसको हम रिएक्शन करवाते हैं तो इस सी एच थ्री को ले लेते हैं और यहाँ पे दो एच है तो इस दो एच, दो एच में से एक एच ले लेते हैं और यहाँ से जो ऑक्सीजन है दो, यहाँ से एक ऑक्सीजन ले लेते हैं, तो बन जाता है हमारा C H three O H plus बच के रहा एक एन यहाँ पे बचा है नाइट्रोजन और एक नाइट्रोजन यहाँ पे बचा है, ये दोनों मिलके हो जाएंगे एन टू। और यहाँ पे क्या बचा है, एक ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन यहाँ पे बचा है। अगर हम यहाँ से एक हाइड्रोजन ना लेंगे, अगर इसको लेते हैं तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन बचा है, एक हाइड्रोजन यहाँ पे बचा है एच एन ओ टू वाला, तो हो जाएगा एच टू ओ। तो एच टू ओ जो है एटमॉस्फेयर में रिलीज हो जाएगा। आई होप आप सभी को समझ में आया होगा, अगर नहीं आया होगा तो वीडियो में कमेंट कीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा यौगिक एसिटिल क्लोराइड से अपक्रिया नहीं करता है? फर्स्ट है मिथिल एमीन, सेकेंड है डाई मिथिल एमीन, थर्ड है एनिलीन एंड लास्ट है ट्राई मिथिल एमीन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला, ट्राई मिथिल एमीन जो है वह एसिटिल क्लोराइड से रिएक्शन नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा यौगिक त्वरित नाइट्रीकरण में सबसे जल्दी चला जाता है? फर्स्ट है बेंजीन, सेकेंड है टालुइन, थर्ड is a benzoic अम्ल एंड लास्ट है नाइट्रोबेंजीन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, जो टालुइन है वही जो सबसे जल्दी नाइट्रीकरण प्रोसेस में जो है चला जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा तत्व रबर के वल्कनीकरण में प्रयुक्त किया जाता है? फर्स्ट है फास्फोरस, सेकेंड है ब्रोमीन, थर्ड है नाइट्रोजन एंड लास्ट है सल्फर। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला, सल्फर। अगला क्वेश्चन है, एप्सम लवण होता है। फर्स्ट ऑप्शन है M G S O four into seven H two O, second है C A S O four into H two O, third है M G S O four into two H two O, last है B A S O four into two H two O. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, M G S O four into seven H two O. Magnesium, इसका जो पूरा नाम हो जाएगा वह हो जाएगा magnesium, magnesium sulphate hepta, heptahydrate, heptahydrate. इसका जो हो जाएगा पूरा नाम मैग्नीशियम सल्फेट हेप्टाहाइड्रेट। हाइड्रेट जो है वाटर से लिया गया और जो साथ यहाँ पे है उसको जो है हेप्टा कहा जाता है। आप लोग जब एथ में प्रो पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ गया होगा कि हेप्टा कहाँ से लिया गया है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीजन निम्न में स्पष्ट रूप से धनात्मक ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है। फर्स्ट है C O carbon monoxide, second है F two O and third है एन ओ एंड लास्ट है एन टू ओ। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, जो एफ टू ओ उसी में ऑक्सीजन जो है धनात्मक ऑक्सीडेशन स्टेट को शो करता है। अगला क्वेश्चन है, प्लेटिनम उत्प्रेरक के लिए निम्न जहर होता है। फर्स्ट है sulphur, second arsenic, third selenium and last है वैनेडियम। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, आर्सेनिक। अगला क्वेश्चन है, क्लोरीन गैस को निम्न पर शुष्क रख, शुष्क करते हैं। फर्स्ट है क्विक लाइम, सेकेंड है कॉस्टिक सोडा, थर्ड है caustic potash stick and last है सांद्र H two S O four. तो क्लोरीन गैस को ड्राई जो है हम लोग सांद्र H two S O four जो होता है concentrate H two S O four जो होता है इसी पे हम लोग जो है शुष्क ड्राई करते हैं।
ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट ऑप्शन है सांद्र H two S O four. Next gas, next question है, नोबेल गैस जो रेडियोधर्मी है। फर्स्ट है ऑर्गन, सेकेंड है हीलियम, थर्ड है रेडॉन एंड लास्ट है जेनॉन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला। जो रेडॉन है वह एक रेडियोधर्मी गैस है। इसका उपयोग जो है कैंसर, कैंसर की जो कीमोथेरेपी प्रोसेस है उसमें रेडॉन का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसी क्रिस्टल में ब्रेवस जालकों की कुल संख्या होती है। फर्स्ट है सेवन, सेकेंड है thirty two and last and third है two hundred thirty and last है फोर्टीन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला फोर्टीन। जो ब्रेवस जालक होते हैं उनकी जो कुल संख्या होती है वह फोर्टीन, फोर्टीन होती है किसी क्रिस्टल में। अगला क्वेश्चन है, यदि हाइड्रोजन परमाणु की चौथी बोर कक्षा की दे ब्रॉगली तरंग की लंबाई फोर एंगस्ट्रॉम है तो उस कक्षा की परिधि होगी। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला सोलह एंगस्ट्रॉम। सोलह एंगस्ट्रॉम कैसे हो रहा हम आपको दिखा देते हैं बता के। तो यहाँ पे सबसे पहले ब्रॉ-, दे ब्रॉगली तरंग दैर्ध्य जो होता है वह lambda equal to two pi R naught upon जो है एन होता है। Lambda equal to two pi R naught upon N होता है। तो इसको जो है कक्ष की जो परिधि हो जाएगा, कक्ष की परिधि two pi R naught equal to lambda N हो जाएगा। कक्ष की जो परिधि है two pi R equal to जो है लैम्डा, ये दोनों हो जाएंगे लैम्डा एन। देन इसके बाद यहाँ पे हम आपको करके दिखाते हैं तो हो जाएगा फोर गुणे four equal to sixteen angstrom हो जाएगा। चार चौक सोलह, चार चार दूनी आठ, चार तीन बारह, चार चौक सोलह, तो सिक्सटीन एंगस्ट्रॉम जो है हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, केंद्रीय परमाणु द्वारा बने बंध में सल्फर तथा यह केंद्रीय परमाणु द्वारा बने बंध में यस तथा पी गुण बराबर होता है निम्न में। फर्स्ट है C H four methane, second है C H triple one C H acetylene and third है C H three positive methyl ion and last है C H three negative methyl ion. तो किसमें जो है केंद्रीय परमाणु द्वारा बने बंध में एस तथा पी गुण जो है बराबर होता है। इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, C H triple one C H. अगला क्वेश्चन है, निम्न में अधिकतम बंध शक्ति होगी। तो किसमें जो है सबसे अधिकतम बॉन्ड जो है बॉन्ड पोटेंशियल होगा। फर्स्ट है ऑक्सीजन, सेकेंड है O two positive and third है O two negative and last O two two negative. तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, ओ टू पॉजिटिव में सबसे अधिक बॉन्ड पोटेंसी या बॉन्ड पोटेंशियल होगा। अगला क्वेश्चन है, टू एच ई फोर तथा वन एच वन की त्रिज्याओं में निम्न अनुपात होगा। फर्स्ट है फोर, सेकेंड है टू, थर्ड है थ्री एंड लास्ट है वन पॉइंट सिक्स। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर डी वाला वन पॉइंट सिक्स।
अगला क्वेश्चन है, रेडियो कार्बन डेटिंग विकसित की गई थी निम्न द्वारा। जो रेडियो कार्बन डेटिंग विधि है, टेक्निक है, वह किसके द्वारा डेवलप की गई? फर्स्ट है एम क्यूरी के द्वारा, सेकेंड है एम केल्विन के द्वारा, थर्ड है डब्ल्यू एफ लिबी के द्वारा एंड लास्ट है एच बेकरल के द्वारा। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, डब्ल्यू एफ लिबी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, एन ए ओ एच के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन का पी एच का मान होगा। जो N H four O H, sorry हमने यहाँ पे एन ए ओ एच पढ़ दिया, तो यहाँ पे N H four O H के जीरो पॉइंट वन मोल जलीय विलयन का पी एच का मान क्या होगा पूछा है। तो फर्स्ट ऑप्शन है थ्री, सेकेंड है ten point five and last है एंड थर्ड है इलेवन, लास्ट है सेवन पॉइंट फाइव। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला इलेवन। अगला क्वेश्चन है, कार्य अवकलन डी डब्ल्यू होता है। फर्स्ट है अवस्थापलन, सेकेंड है अयथातथ अवकलन एंड थर्ड है यथातथ अवकलन एंड लास्ट है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, अयथातथ अवकलन जो है वही कार्य, कार्य अवकलन डी डब्ल्यू होता है। अगला क्वेश्चन है, किसी वास्तविक गैस के लिए del M U upon del M भी होता है। फर्स्ट है शून्य, सेकेंड है धनात्मक एंड थर्ड है ऋणात्मक एंड लास्ट है अनंत। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला धनात्मक। अगला क्वेश्चन है, आदर्श गैस के टेन मोल शून्य में प्रसारित होते हैं, कार्य प्राप्त होगा। फर्स्ट है अनंत, सेकेंड है टेन एंड थर्ड है शून्य एंड लास्ट है फाइव जूल। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला शून्य। जो कार्य प्राप्त होगा वह शून्य प्राप्त होगा। कैसे प्राप्त होगा तो आपको दिखा देते हैं यहाँ पे हम करके। तो यहाँ पे जो हो जाएगा पी, यहाँ पे बोला आदर्श गैस के टेन मोल शून्य में प्रसारित होते हैं, कार्य प्राप्त होगा तो निर्वात में जो है प्रसारित हो रहे हैं यहाँ पे, तो इसका जो हो जाएगा पी बाह इक्वल टू जीरो, then इसके बाद कार्य पूछा तो W equal to minus P बाह into delta V equal to zero into delta V equal to zero. तो यहाँ पे जो लास्ट में जीरो ही ऑब्टेन हो रहा है तो जो कार्य प्राप्त होगा वह जीरो होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है शून्य वाला ऑप्शन वही करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, सक्रिय ऊर्जा के लिए आर्हेनियस समीकरण के बराबर A E minus E A upon R T में ए निम्न को प्रदर्शित करता है। फर्स्ट है पूर्व चार घातांकी गुणांक, सेकेंड है आवृत्ति गुणक एंड थर्ड है आर्हेनियस गुणक, लास्ट है संगत गुणक एवं आवृत्ति। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है बी वाला हो जाएगा। यहाँ पे जो ए जो है वह जो है आवृत्ति गुणक को जो है फ्रीक्वेंसी फैक्टर को जो यहाँ पे डिनोट करता है, प्रदर्शित करता है।
सॉरी, यहाँ पे जो है दिया गया तो क्वेश्चन पूरा नहीं हो पाया था। यहाँ पे जो है पूछा है प्रदर्शित करता है, तो यहाँ पे पूर्व चार घातीय गुणक को, आवृत्ति गुणक को, आर्हेनियस गुणक को, संघट गुणक एवं आवृत्ति को, तो यहाँ पे जो ऑप्शन करके दे दिया था ऐसे दोनों, मतलब कोई दो ऑप्शन सही है, इसका सही उत्तर होगा पूछा है। फर्स्ट है फर्स्ट एंड थर्ड, सेकेंड है first and second, and third है third and fourth, and last है सेकेंड एंड थर्ड। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, फर्स्ट तथा सेकेंड। तो जो यहाँ पे ए है वह जो है पूर्व चार घातांकी गुणक तथा आवृत्ति गुणक को जो है प्रदर्शित करता है, डिनोट करता है। अगला क्वेश्चन है उष्माशोषी के लिए क्या सही है। फर्स्ट ऑप्शन है डेल्टा ई ऋणात्मक है, सेकेंड डेल्टा एच ऋणात्मक है, थर्ड डेल्टा एच धनात्मक है एंड लास्ट है डेल्टा एच शून्य के बराबर है। तो जो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, डेल्टा एच धनात्मक है। अगला क्वेश्चन है लेड अम्ल बैटरी के आवेशन के समय कैथोड पर निम्न अपक्रिया होती है। फर्स्ट है P B two positive lead two plus जो आयन है का जो है लेड में अपचयन हो जाता है। सेकेंड है P B S O four बनता है, लेड सल्फेट यही जो सेकेंड ऑप्शन है इसी लेड सल्फेट बनता है। थर्ड है एनोड पर लेड जमा हो जाता है एंड लास्ट ऑप्शन है P B O two lead oxide बनता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर जो है ए वाला, जो यहाँ पे पूछा है कि लेड अम्ल बैटरी के आवेशन के समय कैथोड पर निम्न अपक्रिया होती है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए वाला दिया है पी बी टू पॉजिटिव का जो P B two plus ion है वह जो है पी बी लेड में ओनली लेड में जो है अपचयन, अपचयन का मतलब जो है रिड्यूस्ड हो जाता है। अगला क्वेश्चन है किसी एडियाबेटिक रुद्धोष्म प्रक्रिया में क्या होता है बताना है। फर्स्ट है टी इक्वल टू स्थिर रहता है, Q equal to zero and third option है क्यू इक्वल टू स्थिर एंड लास्ट ऑप्शन है डब्ल्यू इक्वल टू जीरो। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वह होगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, क्यू इक्वल टू जीरो होता है। अगला क्वेश्चन है वास्तविक विलयन वह होता है जो कि फर्स्ट है राउल्ट के नियम का पालन करता है, सेकेंड है हेनरी के नियम का पालन करता है एंड थर्ड है राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता है एंड लास्ट है ओम के नियम का पालन करता है। तो वास्तविक विलयन वह होता है जो कि राउल्ट के नियम का पालन नहीं करता है, उसे जो है रियल सॉल्यूशन वास्तविक विलयन जो है कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी, सी वाला जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अगला क्वेश्चन है किसी कोलाइडी कण द्वारा प्रक्षेपण माध्यम में की गई सतत यादृच्छिक गति को कहा जाता है। फर्स्ट है टिंडल प्रभाव, सेकंड है ब्राउनियन गति, थर्ड है वैद्युत कण संचलन एंड लास्ट है पेप्टीकरण। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, कोलाइडी कणों की जो टेढ़ी मेढ़ी गति होती है उसी को ब्राउनियन मूवमेंट या ब्राउनियन गति कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न अपक्रिया में एंथैल्पी परिवर्तन को कहते हैं। टू सी ओ प्लस, यहाँ पे दिया है two C O plus O two gives out two C O two. तो यहाँ पे जो है अपक्रिया में एंथैल्पी परिवर्तन को क्या कहते हैं? फर्स्ट है अपक्रिया की एंथैल्पी, सेकंड है संलग्न की एंथैल्पी एंड थर्ड है दहन एंथैल्पी, लास्ट है संभवन एंथैल्पी। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, इसे जो है अपक्रिया की एंथैल्पी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन सा किसी रासायनिक अपक्रिया में साम्य स्थिरांक के मान को प्रभावित कर सकता है? फर्स्ट है क्रियाकारकों का सांद्रण परिवर्तन, सेकंड है उत्पाद बनते ही उसे हटा लेना, थर्ड है विलायक का परिवर्तन, लास्ट है उत्प्रेरक डालना। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, विलायक का परिवर्तन जो है वही अपक्रिया में साम्य स्थिरांक के मान को प्रभावित कर सकता है। अगला क्वेश्चन है, यदि ग्लूकोज के तनु विलयन जलीय का तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर वाष्प दाब सात सौ चालीस मिलीमीटर है तो विलेय का मोल प्रभाज होगा। फर्स्ट है one upon twenty, second one upon thirty eight, last है one upon seventy six and last है one upon seven hundred forty. तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला वन अपान थर्टी। अगला क्वेश्चन है, निकिल क्लोराइड विलयन में चार फैराडे विद्युत प्रवाह से कितनी निकिल धातु जमा हो सकती है? फर्स्ट है उनतीस दशमलव तीन, सेकेंड है अट्ठावन दशमलव सात एंड लास्ट है एक सौ सत्रह दशमलव चार और लास्ट दिया एक सौ छिहत्तर दशमलव एक। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला एक सौ सत्रह दशमलव चार। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, तो ऑल डियर स्टूडेंट क्वेश्चन इतने ही थे। तो अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो ऑल डियर स्टूडेंट तो please like and subscribe my channel BiologyTOPTECH। जुड़े रहिए हमारे चैनल BiologyTOPTECH के साथ। आपको किस टॉपिक पर किस चैप्टर से वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट कीजिए। अगर आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें। जुड़े जुड़े रहिए हमारे चैनल BiologyTOPTECH के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन और नेक्स्ट अपडेट एंड इन्फॉर्मेशन के साथ। Most welcome all of you dear student in BiologyTOPTECH channel.